नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत है आपका InvesTech Gurukul चैनल में। तो आज मैं एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी को Mirae Asset emerging blue chip fund के साथ में कंपेयर करूंगा और कंपेयर करने का बेसिक कारण ये है क्या कि दोनों मिड लार्ज कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स हैं और दोनों बहुत ही फेमस म्यूचुअल फंड्स हैं। तो इन्वेस्टर्स के द्वारा मेरे पास में बहुत ज़्यादा क्वेरीज आती है क्या कि sir Axis growth opportunity fund को सेलेक्ट करें कि Mirae Asset emerging blue chip fund को सेलेक्ट करें, किस फंड को आखिर सेलेक्ट किया जाए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बात ये क्लियर कर दूं क्या कि दोनों म्यूचुअल फंड काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, दोनों का जो पोर्टफोलियो है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके बारे में आज मैं डिस्कस करूंगा, तो उससे आपको ये बात पता चल जाएगी कि आपके लिए कौन सा म्यूचुअल फंड सही है। और वीडियो के दौरान में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस दोनों फंड में से मैंने किस में इन्वेस्ट किया है, क्या मैंने दोनों में इन्वेस्ट किया है या तो मैंने पहले दूसरे में इन्वेस्ट किया था और फिर जाकर के मैंने स्विच कर लिया। तो ये सारे सवाल के जवाब आपको वीडियो के दौरान मिलेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और इसी तरीके के इन्फॉर्मेशनल वीडियोस आपको अगर आगे भी चाहिए तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे की स्लाइड्स में, जिसमें मैं आपको डिफरेंट टाइप के डेटा दिखा करके ये क्लियर करूंगा कि आपके पोर्टफोलियो के लिए कौन सा म्यूचुअल फंड सही है। तो सबसे पहले हम लोग इस दोनों म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो कंपैरिजन देख लेते हैं। तो एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी में आप देख सकते हैं कि जाइंट में 32% का और लार्ज में 15% का इन्वेस्टमेंट है, यानी कि इस दोनों को अगर हम ऐड कर देंगे तो लार्ज कैप में इनका अप्रॉक्स 47 टू 48% का इन्वेस्टमेंट है और मिड कैप में इनका 49% का इन्वेस्टमेंट है और स्मॉल कैप में सिर्फ 3% का इन्वेस्टमेंट है जो कि नेग्लिजिबल है। तो एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का पोर्टफोलियो को अगर हम लोग एक लाइन में सम अप करना चाहें तो हम ये कह सकते हैं क्या कि एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का जो एक्सपोजर है लार्ज कैप में और मिड कैप में दोनों इक्वल है। और वहीं पे अगर हम लोग Mirae Asset emerging blue chip fund का देखेंगे तो इसका जाइंट में 46% का और लार्ज में 13% का इन्वेस्टमेंट है और इस दोनों को अगर हम लोग ऐड कर देंगे तो अप्रॉक्स 59 टू 60% का इन्वेस्टमेंट इनका जो है वो लार्ज कैप में निकल के आता है और इनका मिड कैप में सिर्फ 38% का एक्सपोजर है और स्मॉल कैप में नेग्लिजिबल 2.2% का इन्वेस्टमेंट है। तो इसके पोर्टफोलियो को देख करके हम कह सकते हैं क्या कि Mirae Asset emerging blue chip fund का जो पोर्टफोलियो है ये लार्ज कैप के तरफ में ज्यादा झुका हुआ है। तो इस पोर्टफोलियो को देखने के बाद में हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं, तो अगर आप ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो कि थोड़ा सा ज्यादा रिस्क लेना पसंद करते हैं, ज्यादा नहीं थोड़ा सा ज्यादा रिस्क लेना पसंद करते हैं, तो आपको एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी के साथ में जाना चाहिए, क्योंकि इसका जो मिड कैप का जो एक्सपोजर है वो अप्रॉक्स 50% का है। और वहीं पे अगर आप थोड़ा सा कम रिस्क लेना चाहते हैं तब आपके लिए Mirae Asset emerging blue chip fund बहुत ही बेहतर रहेगा। और क्योंकि Mirae Asset blue chip fund का जो एक्सपोजर है वो लार्ज कैप में बहुत ज्यादा है, तो अगर हम लोग इसके सेक्टर वाइज एलोकेशन को देखेंगे तो फाइनेंशियल्स में इसका अप्रॉक्स 30% के आसपास में इन्वेस्टमेंट है, टेक्नोलॉजी में भी 10% के अप्रॉक्स है, हेल्थ केयर में भी 10% के अप्रॉक्स है और ऑटोमोबाइल में अप्रॉक्स 8% के आसपास का ये एक्सपोजर होगा। और वहीं अगर हम लोग एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का सेक्टर एलोकेशन देखेंगे तो इसका सेक्टर एलोकेशन में इसका जो फाइनेंशियल सेक्टर है उसमें सिर्फ 23% का इन्वेस्टमेंट है और वहीं पे इसका जो टेक्नोलॉजी सेक्टर का इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है, अप्रॉक्स 80 टू 20 परसेंट का इन्वेस्टमेंट इनका टेक्नोलॉजी सेक्टर में है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इनका सर्विसेज में टेन परसेंट से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट है, वहीं पे केमिकल्स में भी इनका टेन परसेंट से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट है। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं क्या है कि ये pure mid large cap category का फंड है, क्योंकि इसने केमिकल्स में भी इन्वेस्टमेंट किया है, इसने सर्विसेज में भी इन्वेस्टमेंट किया है, इसने टेक्नोलॉजी सेक्टर में भी इन्वेस्टमेंट किया है। और इसी के कारण इसका जो मिड कैप का एक्सपोजर है वो फोर्टी नाइन परसेंट का निकल के आ रहा है, जो कि हम आगे जाके देखेंगे कि इसी के कारण इसका जो रिटर्न्स है वो भी मीरा एसेट से आपको ज़्यादा निकल करके आएगा। लेकिन यहीं पे दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही अल्टीमेट डेटा अभी दिखाने के लिए जा रहा हूं। वो अल्टीमेट डेटा है इनका पोर्टफोलियो ओवरलैप। अगर आप Mirae Asset emerging blue chip को मीरा एसेट लार्ज कैप के साथ में अगर इसका पोर्टफोलियो ओवरलैप देखेंगे तो ये 64% का निकल के आएगा। इसका सिंपल सा मतलब ये है क्या कि अगर आपके पास में मीरा एसेट लार्ज कैप है तो आप Mirae Asset emerging blue chip fund में बिल्कुल इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि दोनों का जो पोर्टफोलियो ओवरलैप है वो 64% का है। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा है कि Mirae Asset emerging blue chip fund एक मिड लार्ज कैटेगरी का फंड तो है, लेकिन इसका जो एक्सपोजर है वो लार्ज कैप में बहुत ज्यादा है। लेकिन अगर वहीं पे दूसरी तरफ आप देखें तो एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी को अगर हम लोग एक्सिस ब्लू चिप फंड के साथ में पोर्टफोलियो ओवरलैप देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सिर्फ 17% का पोर्टफोलियो ओवरलैप है। इसका मतलब ये है कि अगर आप एक्सिस ब्लू चिप में इन्वेस्टेड हैं तब आपको एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी में इन्वेस्ट करने से आपको कोई भी लॉस नहीं होने वाला है। वहीं पे अगर हम लोग Mirae Asset emerging blue chip fund का अगर हम लोग कैनरा रोबेको ब्लू चिप फंड के साथ में ओवरलैप देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी 46% का ओवरलैप निकल के आ रहा है। अगर हम लोग मीरा एसेट इमर्जिंग को अगर हम लोग एक्सिस ब्लू चिप के साथ में ओवरलैप देखेंगे तो ये भी 31% का निकल के आ रहा है। तो ओवरऑल हम लोग एक डिसीजन पे निकल सकते हैं क्या कि अगर आप Mirae Asset emerging blue chip fund में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको दूसरा कोई सिंपल सा ब्लू चिप या इंडेक्स फंड लेने से पहले पोर्टफोलियो ओवरलैप जरूर चेक करना चाहिए। और इन मेजोरिटी केसेस आप ये पाएंगे क्या कि Mirae Asset emerging blue chip fund का जो पोर्टफोलियो ओवरलैप है लार्ज कैप कैटेगरी के साथ में वो काफी ज्यादा निकल के आ रहा है। यहीं पे इसके रिटर्न्स को अगर हम लोग कंपेयर करके देखें तो एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी ने पिछले एक साल में 31% का रिटर्न दिया है, मीरा एसेट ने 22% का रिटर्न दिया है, तीन साल में एक्सिस ने 26% का, मीरा ने 22% का रिटर्न दिया है। तो ये रिटर्न्स आखिर क्यों ज्यादा निकल के आ रहा है? तो जैसा कि मैं आपको फिर से बता दूं कि मैं हमेशा कहना हूं कि एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का जो एक्सपोजर है वो मिड कैप में ज्यादा है और इसी कारण से एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का जो रिटर्न है वो मीरा एसेट से ज्यादा निकल के आ रहा है। और फ्यूचर में भी अगर एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी अपना मिड कैप एक्सपोजर 45 से लेकर के 50% तक का रखेगा तो आप एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी में हमेशा अच्छे रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और जैसा कि दोस्तों मैं आपको हमेशा कहता आ रहा हूं क्या कि एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी में जो रिस्क होगा वो Mirae Asset emerging blue chip fund से ज्यादा होगा। लेकिन इसके विपरीत अगर हम लोग डेटा पे नजर डालें तो ये डेटा आपको चौंका देंगे। अगर आप इसके रिस्क मेजर्स को देखें तो एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का mean, standard deviation, Sharpe ratio, beta और अल्फा अगर इन सबको आप देखेंगे तो इनका जो रैंकिंग विद इन कैटेगरी है वो वन या टू का है। और सबसे बड़ी बात स्टैंडर्ड डेविएशन जो कि इस फंड की स्टेबिलिटी को शो करता है, इसमें इसकी रैंकिंग वन है जो कि काफ़ी काबिल तारीफ है। और बीटा जो कि अगेन स्टेबिलिटी शो करता है, इसमें भी इसकी रैंकिंग टू की है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वहीं पे अगर हम लोग मीरा एसेट का हम लोग रिस्क फैक्टर्स देखें तो इसका स्टैंडर्ड डेविएशन काफ़ी ज़्यादा नीचे निकल के आ रहा है, उसका रैंकिंग टेंथ है अपने कैटेगरी में और बीटा भी टेंथ है अपने कैटेगरी में। इसका मतलब है कि एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का जो भी पोर्टफोलियो मैनेजर्स हैं वो अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो को काफी अच्छे से मैनेज कर रहे हैं। तो दोस्तों अब दूसरे मुद्दे की बात की आखिर इस दोनों म्यूचुअल फंड में से मैंने किस में इन्वेस्टमेंट किया है। तो अभी रिसेंटली लास्ट मंथ तक मैं Mirae Asset emerging blue chip fund के साथ में इन्वेस्टेड था और ये जो इन्वेस्टमेंट है ये मेरा छह साल से कंटिन्यू चला आ रहा था और Mirae Asset emerging blue chip fund मुझे काफी ज्यादा पसंद है, इसलिए मैंने अपनी एसआईपी इसमें कंटिन्यू रखी थी। लेकिन एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी का जो रिसेंट इनका जो फंड मैनेजर्स ने जो एक्शंस लिए हैं, जो अपने पोर्टफोलियो में चेंज किया है, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा। इसलिए पिछले मंथ मैंने Mirae Asset emerging blue chip fund में जो एसआईपी चल रही थी उसको पॉज कर दिया है और एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी में अपनी एसआईपी शुरू कर ली है। और दूसरी बात यह है क्या कि Mirae Asset emerging blue chip fund के साथ में मैं अगर इन्वेस्ट कर रहा हूं तो दूसरा अगर ब्लू चिप यानी कि लार्ज कैप में अगर मैं इन्वेस्ट करूंगा तो मेरे साथ में पोर्टफोलियो ओवरलैपिंग का बहुत ज़्यादा इशू आ रहा था जो कि मुझे अपने पोर्टफोलियो में करेक्ट करना था। तो ये भी एक कारण है क्या कि मैंने Mirae Asset emerging blue chip fund से एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी में स्विच कर लिया है। तो ये भी आपको खुद से डिसाइड करना है, अपने पोर्टफोलियो को देख करके डिसाइड करना है, अपने रिस्क फैक्टर को देख करके डिसाइड करना है क्या कि इस दोनों म्यूचुअल फंड में से आपके पोर्टफोलियो में कौन सा म्यूचुअल फंड फिट बैठेगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आशा करता हूं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरीके के एजुकेशनल और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारी टीम के साथ में जुड़े रहे। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहें, स्वस्थ रहें एंड कीप इन्वेस्टिंग। जय हिंद।